जुगनुओं से भर ले आंचल बीत जाए, कहीं ना ये पल कल जो होगा देख लेंगे कल।
वाह।
हो कल जो होगा देख लेंगे कल। मांग में तेरी दो जहां धर दूं, तेरी जुल्फों में दो जहां भर दूं।
वाह।
बीत जाए कहीं ना ये पल, कल जो होगा देख लेंगे कल। हो कल जो होगा देख लेंगे कल।
बहुत खूब। कहते हैं कि फ़न खुदा का अतिया होता है और अच्छी आवाज़ खुदा की और कुदरत की देन है। पाकिस्तान में ऐसी आवाज़ें मौजूद हैं जो दिल की गहराइयों में और रूह में उतरती चली जाती हैं। बड़े बड़े नाम हमारे फ़नकारों में मौजूद हैं। मलिका तरन्नुम नूरजहाँ, मेहदी हसन, ग़ुलाम अली, फरीदा खानम, इकबाल बानो और बेशुमार नाम जो जहन के पर्दे पर यक के बाद दीगरे तस्वीरों की तरह आते हैं और गुजर जाते हैं। ऐसी ही एक खूबसूरत आवाज़ अब से कुछ अर्सा पहले हवाओं के दोष पर बिखरी और देखते ही देखते बर सग़ीर के एक कोने से दूसरे कोने तक फैलती चली गई। आज ये आवाज़ पाकिस्तान की जानी पहचानी आवाज़ है और अब इस आवाज़ ने अपनी तरक्की का एक और सफ़र, एक और मंजिल तय की है और पाकिस्तान की सरहदों के बाहर मुल्क और बैरून मुल्क गोशे गोशे में उन्होंने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है और पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। तो धनक की जानिब से खुश आमदीद शबनम।
जी welcome. और मुझे बड़ी खुशी हो रही है ख़ास तौर पे आपको देख के कि आप जो मेरे लिए एक एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें वो किसी अवार्ड से कम नहीं है मेरे लिए। मेरी बड़ी खुशकिस्मती है और मुझे बड़ी खुशी हो रही है यहाँ पे आके। और मैंने यहाँ प्रोग्राम भी किया है और प्रोग्राम भी बहुत अच्छा हुआ है क्योंकि सुनने वाले बहुत अच्छे थे, बड़े खूबसूरत लोग थे, बड़े प्यारे लोग थे, फ़न की कदर करने वाले थे। बड़ा अच्छा हुआ प्रोग्राम।
और मैं समझता हूँ कि जो लोग आज की तकरीब में नहीं आ सके उन्हें यकीनी तौर पर अफसोस होगा और जब वो लोग जो इस महफिल में मौजूद थे जब जाकर उन्हें बताएंगे कि आज की महफिल हकीकतन एक यादगार महफिल थी और ऐसी महफिल थी कि यहाँ से उठने को जी नहीं चाह रहा था। अब देखिए रात का तकरीबन एक बजने वाला है, लेकिन लोगों की हालत थी कि वो फरमाइशों पर फरमाइशें कर रहे थे <laughs> और कोशिश कर रहे थे कि बस आप गाते रहें और वो सुनते रहें।
जी बिल्कुल। जी हाँ बिल्कुल। और हमें भी बिल्कुल एहसास नहीं हुआ इस चीज़ का कि क्या टाइम हो गया या क्या, क्योंकि जब अच्छा सुनने वाले लोग बैठे हों और फ़नकार को पता आपको कि वो दाद का भूखा होता है और लोग अगर उसके फ़न को सराहें तो ज़ाहिर उसका और जो है उसमें जोश पैदा होता है कि वो और मज़ीद अच्छा गा के सुनाए उनको और जो कुछ अपने अंदर जो अपनी सलाहियत है वो ज़रा बाहर <laughs> निकालने की कोशिश करता है।
शबनम, ये अमेरिका का आपका पहला दौरा है या इससे पहले भी आप आई हैं?
जी बिल्कुल पहला है, लेकिन आ, मेरे ख़्याल में दोबारा भी मैं आऊँगी अगस्त में इंशाल्लाह। प्रोग्राम बना रहे हैं फूड से लियाकत साहब, तो इंशाल्लाह कोशिश होगी कि आऊँ। और आ, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और कहते हैं ना कि first experience is the last, क्या कहते हैं, first impression is the last impression. एक बजे रात के ज़हन भी थोड़ा सा आउट हुआ है। तो पहला इसमें मतलब ये जो मियामी में जो प्रोग्राम किया है, पहला ही इतना अच्छा हुआ है कि दिल चाह रहा है कि दोबारा भी हो, क्योंकि पहली दफ़ा में इतना अच्छा रिस्पांस मिला है। और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम जब आऊँगी तो भी लोग इतना ही प्यार और मोहब्बत, बल्कि इससे भी ज़्यादा शायद
यकीनन देंगे। और बात यह है शबनम कि जब माहौल हो, सुनने वाले लोग हों और बाज़ौक़ लोग हों और गाने वाले अच्छे भी हों, खूबसूरत भी हों और अच्छा गाते हों <laughs> और फिर महफिल रेस्टोरेंट जैसी जगह हो, ये तो ज़ाहिर है फिर माहौल तो बनेगा और लोग उसे याद रखेंगे।
ओ <laughs> जी बिल्कुल।
अच्छा, मैं तो आपके हवाले से बहुत सी बातें जानता हूँ, लेकिन मैं चाहूँगा कि हम धनक टेलीविज़न के देखने वालों को आपके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फ़राहम करें। कब से आपने गाना शुरू किया?
मैंने आठ साल की उम्र से गाना शुरू किया था और ये एक सिंधी प्रोग्राम था जिससे मेरा स्टार्ट हुआ था।
जी।
कराची सेंटर से प्रोग्राम चलता था रोशन तारा, और उसमें जो मैंने गाना गाया था वो मैं आपको थोड़ा सा सुनाऊंगी, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या।
हम्म हम्म। हाँ ज़रूर ज़रूर।
और पहला गाना देखिए मुझे याद है, कहते हैं ना कि आपको पहला गाना याद है, आर्ट से हमेशा पूछता आपकी पहली फिल्म कौन सी थी, तो मैं आपको थोड़ा सा सुनाती हूँ।
अच्छा। हाँ हाँ बिल्कुल। जी ज़रूर।
रेसा रोशन तेसा तारा पेसा प्यारा रोशन तारा, अलफ सा उजरा बेसा बेहतर, सीन सा सोहना झे सा झिरमिर, रेसा रोशन तेसा तारा पेसा प्यारा रोशन तारा।
वाह। वाह। ये बताइए, आपने बाकायदा तालीम हासिल की म्यूज़िक की और आपके उस्ताद कौन थे?
जी हाँ, बिल्कुल। <laughs> पहले तो शौकिया स्टार्ट किया और उसके बाद अलावा ये कि स्कूल में मैं नात ख़ान मशहूर थी और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने नातें भी बहुत, मेरी जो इंग्लैंड में बहुत सारी सीडीज़ रिलीज़ हुई हैं ओरिएंटल स्टार वालों ने और हाई ट्रैक ने तकरीबन थर्टीन फोर्टीन मेरी सीडीज़ नातों की की हैं और अभी जो रमज़ान में मैंने माशाल्लाह से अस्सी नातें रिकॉर्ड करके भिजवाई हैं।
हम्म माशाअल्लाह। हम्म अच्छा, माशाअल्लाह।
हाँ जी, और स्टार्ट मेरा इस तरह से हुआ था बस नात खान से, उसके बाद फिर सबने जैसे सुना कि इसकी आवाज़ अच्छी है, गाने भी गाने चाहिए। बच्चों के प्रोग्राम से गाते गाते फिर ये हुआ कि जब थोड़ा सा बड़ों की लिस्ट में आई तो फिर बड़े प्रोग्राम्स किए और फिर 94 में मुझे पहला जो है वो ग्रेजुएट अवार्ड बेस्ट सिंगर का मिला।
जी।
मेरी हौसला अफजाई हो गई, मैंने कहा जी ठीक है, मेहनत करनी चाहिए। फिर उसके बाद ये है कि मुख्तलिफ़ उस्तादों से सीखा, जैसे उस्ताद नज़र हुसैन साहब थे माशाअल्लाह अपने काम के वो वाहिद हैं, और नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब मरहूम, अल्लाह उनको नसीब करें, उनसे बहुत कुछ सीखा। फिर बाले ख़ान साहब थे, उनकी भी डेथ हो गई है, उनसे बहुत कुछ मैंने सीखा।
अच्छा।
और इस तरह से तालिब हुसैन जाफ़री साहब से, मतलब एक लफ्ज़ भी कोई अगर बताता है तो वो आपको पता है कि उस्ताद की हैसियत रखते हैं। तो मैंने जो कुछ मुझसे हो सका मैंने थोड़ा थोड़ा उस्तादों से सीखने की कोशिश की है।
बहुत खूब।
उसके बाद फिर ये हुआ कि सीखने सिखाने के बाद ये हुआ कि वो तो काम साथ साथ चलता रहा।
जी।
उसके बाद ये हुआ कि फ़िल्म की तरफ नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब की वजह से आई, क्योंकि ग्रेजुएट अवार्ड की तकरीब थी, नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब सामने बैठे थे। तो और 94 95 में आपको पता है उनकी वो कवाली बड़ी मशहूर थी, मस्त मस्त।
जी। हम्म हम्म बिल्कुल। मस्त मस्त।
तो जब मुझे उनके सेक्रेटरी थे, उन्होंने आके पाँच हज़ार के प्राइज़ बॉन्ड दिए, कहते हैं खान साहब ने दिए हैं। मैंने कहा शायद कोई खान साहब नाम होगा या पता नहीं कौन बैठे हुए हैं, मैं मुझे नहीं पता था। लेकिन जब अहमद अरशद है हमारे बड़े अच्छे कंपोज़र, उन्होंने मुझे कहा कि आपको नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब बुला रहे हैं। मैंने कहा वो तो मतलब कवाल है, उन्होंने मुझे क्या कहना है, ना तो मैं ताली बजा सकती हूँ, मतलब क्या, मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि वो इतने अच्छे कंपोज़र हैं, इतनी अच्छी धुनें बनाते हैं।
हम्म
खैर मैं गई, जब खान साहब बैठे थे, खान साहब कहते आओ बेटा आओ बैठो। मैं बैठी तो मुझे कहते हैं कुछ बेटा सुनाओ। खैर मैंने उनकी कवाली तो बहुत सुनी हुई थी, वो बड़ी मशहूर थी। मैंने कहा जी मैंने कुछ ऐसी चीज़ें सुनाई कि जिससे खान साहब ये समझें कि भाई इसको गाना आता है।
हम्म हम्म
खैर मैंने सुनाया। उसके बाद ये था कि म्यूजिशियन सारे बैठे हुए थे, उनके साइडों पे बेड पे बैठे थे खान साहब। खान साहब ने मुझे कहा कि अच्छा बेटा अब ये हारमोनियम है, अब तुम ये धुन कहो।
अच्छा।
तो अच्छा वो धुन मैंने सुनी तो मैं थोड़ा सा हैरान हो गई, मैंने कहा ये तो बड़ी मुश्किल है। तो अब जो वो म्यूजिशियंस बैठे होते कहते हैं आपस में कह रहे हैं, मैं सुन रही हूँ, कह रहे हैं अब ये कहे तो फिर रहना, अब ये कह के सुनाए ना, बड़ी चीज़ें सुना रही थी।
अच्छा। हम्म
खैर उसमें वो उनका भला हो, उन्होंने मुझे ये लफ्ज़ कहा, वो थोड़ा सा मुझ में थोड़ा सा जोश पैदा हुआ। और वो मैंने मैंने कहा खान साहब जी एक दफ़ा फिर कहें, दो तीन चार दफ़ा खान साहब ने कहा। उसके बाद फिर मैंने कहा, खान साहब ने मेरा सर चूमा, बड़ा प्यार किया। और वो चीज़ थी इस तरह से थी कि इजाज़त है?
हाँ ज़रूर, बल्कि मैं तो कहने वाला था आपसे।
और वो बल्कि रिकॉर्ड रिकॉर्ड भी नहीं कहीं हुई और वो इंशाल्लाह मैं करूँगी।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
और वो एल्बम पूरा पूरे मेरे पास उनकी कंपोजिशंस हैं जो मैंने रिहर्सल्स की हुई हैं जिनकी, तो वो इंशाल्लाह उनको ट्रिब्यूट करूँगी मैं।
अच्छा। हम्म हम्म,
तो वो जो था, वो जो चीज़ थी वो मैं आपको सुनाती हूँ क्या थी। वो था, हम्म, नैना लागे नैना लागे रे, जब से नैना लागे रे, नैना लागे नैना लागे रे, दिन रैन नहीं चैन, दिन रैन नहीं चैन, एक पल नींदिया ना आए, नैना लागे नैना लागे रे, जब से नैना लागे रे।
हाँ ज़रूर। वाह। वाह।
पिया लागे नहीं मोरा जिया, पिया लागे नहीं मोरा जिया, पिया लागे नहीं मोरा जिया, ऐसा जादू डाला मो पे जले नहीं मन का दिया।
वाह।
सुनो बतिया भेजो पतिया, सुनो बतिया भेजो पतिया, एक पल चैन नहीं आए, नैना लागे नैना लागे रे, जब से नैना लागे रे।
वाह बहुत खूब।
ये थी।
वाह बहुत।
फिर वो जो आ, जो थे म्यूजिशियंस वो भी बड़ा खुश हुए।
हम्म हम्म।
खान साहब ने मुझे सर चूमा, उन्होंने कहा बेटा आ, तुम्हारा मैंने एक पूरा एल्बम रिकॉर्ड करना है जिसमें सारी कंपोजिशन मेरी होंगी मुख्तलिफ। फिर उन्होंने अकील रूबी साहब से रियाज़ रहमान सागर साहब का लिखा हुआ, ख्वाजा परवेज़ साहब का लिखा हुआ, अमजद इस्लाम अमजद साहब का लिखा हुआ, सबके गाने दस रिकॉर्ड करवाए मुझसे। अभी वो रिलीज़ नहीं हुआ पाकिस्तान में, वो पड़ा है, वो इंशाल्लाह होगा रिलीज़।
हम्म हम्म
तो वो जब मैंने रिकॉर्ड किया तो रियाज़ रहमान सागर साहब, शबनम जी जो हमारी फिल्म स्टार थी पुरानी, उनके भाई बने हुए, बड़ा उनसे प्यार था।
हम्म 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 हम्म, अच्छा।
और मेरी गुड लक ये है, एक तो मैंने नुसरत फ़तेह अली खान साहब की कंपोजिशन में पूरा एल्बम रिकॉर्ड किया। मैं आपको अपनी आ, इसके इसका कैरियर जो मेरा जो जिस तरह से मेरा स्टेप बाय स्टेप मैं आई हूँ इस फील्ड में, इसलिए थोड़ा सा <laughs> तफसीलन बता रही हूँ।
हाँ हाँ ज़रूर मैं
और आज मौका मिला अच्छा है धनक में और फिर आपके साथ।
हाँ।
तो वो जब रियाज़ रहमान साहब साहब का जो गाना नुसरत फ़तेह अली खान साहब ने कंपोज़ किया था, जो मैंने गाया था, उन्होंने जाके शबनम जी के हस्बैंड रॉबिन घोष साहब को सुनाया।
अच्छा।
और मेरी गुड लक ये है कि उन दिनों में रॉबिन घोष साहब तकरीबन तीस साल के बाद फिल्म इंडस्ट्री में वापस आए और उन्होंने एक फिल्म की जो डर गया वो।
और मेरा ख्याल है यहाँ अ, हम ये बताते चलें अ, अपने धनक देखने वालों को, बहुत से लोग रॉबिन घोष के नाम से तो आशना होंगे मगर शायद ये ना जानते हों कि वो अ, बड़े मशहूर और नामवर फिल्मी मूसीकार थे और अ, फिल्म स्टार जो शबनम थी हमारे, उनके शौहर थे और बड़ा उन्होंने भी नाम कमाया और बड़ी खूबसूरत धुनें बनाई उन्होंने।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी फिल्में, बंदिश, आईना, बड़े ज़बरदस्त, सोना ना चांदी ना कोई महल, बहुत सारे।
जी हाँ। हाँ बहुत ज़बरदस्त। जी बिल्कुल।
अब वो जब उन्होंने गाना सुना रियाज़ुर रहमान सागर साहब से, उन्होंने कहा ये लड़की की तरह उसको बुलाएं। मैं पाकिस्तान रेडियो पे मैं रिकॉर्डिंग कर रही थी, जब मुझे कॉल आई वहाँ पे कि फ़ोन है, रॉबिन घोष साहब बात करेंगे। मैंने कहा अरे रॉबिन घोष साहब मुझसे बात कर, करेंगे तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ।
हाँ।
मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि उनके साथ, मैंने कहा काश, मैं ये समझती थी कि बहुत ज़ईफ़ हुए होंगे तो अभी काम ज़ाहिर है कि बहुत पुरानी बात तो, लेकिन जब मुझे कॉल आई कि उन्होंने फ़िल्म वो, वो कर रहे हैं और उन्होंने तुम्हें बुलाया, मैं आपको क्या बताऊँ कि मेरी खुशी की कोई इंतहा नहीं थी।
हाँ, ज़ाहिर।
खैर मैं जब उनके घर गई, उन्होंने मुझे, उनकी आ, समझ मुझे कम कम आती थी, लेकिन बड़ा उन्होंने मुझे प्यार किया। उनके मैंने तीन गाने उन्होंने मेरी आ, अपनी फ़िल्म में किए और तीन आ, गानों के बाद उन्होंने फ़िल्म जो है वो छोड़ दी, क्योंकि इकबाल कश्मीरी साहब ने कहा कि जी तीन हीरोइंस हैं और आप Shabnam Majeed के गाने सब कहने मैंने लेने हैं, तो ये तो अच्छी बात नहीं है ना, तो दूसरी कोई सिंगर हो।
हम्म।
वो कहते हैं, ये मैं आपको क्योंकि टीवी का है, रॉबिन घोष साहब भी सुन रहे होंगे।
अच्छा। और ये बड़ी बात है वैसे।
रॉबिन घोष साहब ने कहा कि मैंने Shabnam Majeed के अलावा मुझे कोई आवाज़ पसंद नहीं है। मेरे लिए मेरे ख्याल में
हाँ, बहुत बड़े एजाज़ की बात थी, बिल्कुल।
एंड था, ये बड़ा एंड था कि खुशी का।
हम्म।
और उन्होंने फिर मेरे तीन गाने रिकॉर्ड करके फिल्म छोड़ दी। मैं कहा मैंने कोई नहीं। और फिर उस फिल्म के म्यूज़िक को कंप्लीट करने में चार कंपोज़र ने काम किया, नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब ने, ताफ़ो साहब ने, अमजद बॉबी साहब ने और आमिर मुनव्वर एक लड़का था, जो डर गया वो मर गया।
अच्छा। कौन सी फिल्म थी वो? अच्छा।
और उसका जो रॉबिन घोष साहब, उस फिल्म का जो रॉबिन घोष साहब ने कंपोज़ किया वो था मेरा गाना ज़िंदगी में मुझको इतना प्यार मिल गया, वो सुपर डुपर हिट रहा। और उससे मेरी पहचान जो सही है वो उस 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 गाने से पता चला कि कोई Shabnam Majeed सिंगर है, कोई नाम की कोई लड़की सिंगर है। उसके बाद फिर यह है कि मुझे पाकिस्तान टेलीविज़न की तरफ से फिर दस साल जो मैंने चाइल्ड स्टार से लेके जो मैंने सफ़र किया दस साल का, उसमें मुझे दस साल का सुप्रीम अवार्ड जो कि पूरे पाकिस्तान में सिर्फ चार सिंगर्स के पास है।
हम्म, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल।
और मैं समझती हूँ कि अल्लाह ताला को ख़ास करम है और ख़ास करम अल्लाह ताला ने इसलिए किया है कि मेरी माँ की बहुत दुआएं थीं, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। मुझे सिंगर बनाने में उनका हाथ है। उनका दिल चाहता था कि मेरी बेटी जो है नात खान बने, नात खान से सिंगर भी बन गई।
हम्म हम्म।
तो ये बस उनकी दुआएं और अल्लाह मियाँ का करम है।
अ, शबनम ये बताइए गुलकारी में कौन आइडियल था और कौन आइडियल है?
मैडम नूरजहाँ तो हमारी है ही बहुत अच्छी सिंगर थी और जब तक दुनिया कायम है मेरे ख्याल में उनका नाम रहेगा और रहना चाहिए।
हम्म हम्म,
लेकिन मेरी जो आइडल थी वो आशा जी थी, हैं, और मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि उनसे मिलूँ और इंशाअल्लाह अगर ज़िंदगी रही कोई मौका ऐसा मिला तो ज़रूर।
अच्छा। हम्म हम्म।
और जो मेल सिंगर्स में मेहदी हसन साहब हैं और जो नए आजकल गा रहे हैं बहुत सारे उनमें लोग हैं बहुत अच्छा गाने वाले।
आपको जो सही मानों में मैं समझता हूँ कि शोहरत मिली, यानी आपकी शोहरत पाकिस्तान की सरहदों से निकल कर बाहर फैली, वो आपका वो गाना था जो मैं समझता हूँ कि एम टी वी पर एक साल तक अव्वल नंबर पर रहा।
हम्म हम्म। हाँ जी।
ठीक है ना, दिल चीज़ है क्या जाना।
जी बिल्कुल।
उस गाने के बारे में कुछ, उसके बैकग्राउंड के बारे में बताइए।
हाँ जी, आ, हमारे पाकिस्तान टेली पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए भी बहुत से उन्होंने किए नग़मे लिखे।
हम्म हम्म।
एस एम सादिक साहब, उन्होंने नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब के जितने भी हिट्स आप सॉन्ग्स सुनते हैं, कवालियाँ, पंजाबी जितने भी हैं, सब उनके लिखे हुए हैं।
जी जी। हम्म हम्म।
उन्होंने मेरे लिए दो गाने लिखे और जिसमें दिल चीज़ है क्या जाना और तुम बिन जिया उदास। एक्चुअली उन्होंने किसी सिंगर ऐसी से कहा, गाने के लिए कहा कि ये आप ये गाना गा दें, मुझे नहीं वो जानते थे। तो उस सिंगर ने कहा कि एक गाना वो Shabnam Majeed गाती होती है, मैं तो नहीं गाती एक गाना, <laughs> मैं तो दस गाने गाती हूँ पूरे, हाँ पूरा कैसेट करती हूँ मैं, एक दो गाने मैं नहीं गाती।
अच्छा।
और उन्होंने कहा अच्छा वो कौन है Shabnam Majeed, उसको बुला लेते हैं जो एक गाना गाती है। वो बस मेरी किस्मत में था वो गाना, और मुझे, मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि वो उस जगह पहुंचेगा जिसका मैं सोच भी नहीं सकती। और मैंने पंद्रह मिनट में वो गाना रिकॉर्ड कर दिया कि बस ठीक है गाना ये है, ठीक है सिंपल सा गाना है, तो वो रिकॉर्ड किया।
अच्छा।
वो गाना गया ओरिएंटल स्टार एजेंसी के पास, और उनके पास जो है बाली सागू, वो उनके लिए काम करते थे। अरे हाँ जी, वो इंस्ट्रूमेंट जो है रीमिक्स करते, लूप्स रिकॉर्ड होते थे उनके पास, लेकिन उनका ये था, उनका माइंड ऐसा था कि वो गाने की बीट को देख के वो लूप्स देखते थे, उसका टाइमिंग ये वो जो भी था उसमें फिर फिट कर देते थे।
बाली सागू। हम्म हम्म।
उन्होंने उसको रिमिक्स किया, फिर वो वी चैनल चार्ट में गया गाना, और लोग तो पहले हैरान हो गए कि इंग्लिश गानों में उर्दू गाना क्या कर रहा है, और अगर शामिल हो ही गया तो फिर नंबर वन पे है, और फिर एक साल नंबर वन तो जब मुझे पहली दफ़ा पता चला तो मुझे यकीन ही नहीं आया।
हम्म हम्म,
मैंने कहा नहीं, मैंने कहा वो कोई और होगा, ये नहीं हो सकता <laughs> लेकिन हो गया, thank God.
ये नहीं हो सकता। गज़ल, गीत या पॉप सिंगिंग, आपकी अपनी प्रेफरेंस क्या है?
मैं तो ये समझती हूँ कि जो आ, सही मानों में तो सिंगर तो वो होना चाहिए कि जो हर चीज़ गाए, और जब हर चीज़ गाए, जो कुछ भी गाए, उसमें इतना डूब के गाए कि जो सुनने वाले हैं उनको ये फील ना हो कि ये सिर्फ गज़ल का सिंगर है या ये सिर्फ पॉप गाने वाला है या ये नीम क्लासिकल या लाइट सिंगर है। हर स्टाइल में गाना चाहिए। और अगर ये ये भी मेरे ख़्याल में गॉड गिफ्ट होता है ये चीज़।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
और मैं तो कोशिश करती हूँ कि मैं हर चीज़ ही गाऊँ और उसमें इतना डूब के गाऊँ कि उसमें, और मेरी ख्वाहिश है कि लोग जो हैं मुझे मेरी आवाज़ से पहचानें कि ये Shabnam Majeed है।
बिल्कुल। शबनम ये बताइए, रियाज़ करती हैं आप?
मैं सोचती हूँ अक्सर के कहते हैं ना कि पुराने जो हमारे सिंगर थे जी, वो आठ आठ घंटे रियाज करते थे, आठ आठ घंटे करते थे, चार चार घंटे करते थे।
हम्म बिल्कुल। मैंने इसीलिए आपसे ये सवाल किया।
और मैं ये समझती हूँ कि वो जो जितना अभी मैं बोल रही हूँ, मेरे ख्याल में तो वो इंटरव्यू में आप दो बातें करते तो वो तो हम्म, अगर आपने दस बातें की तो उन्होंने कहा हम्म। <laughs> तो वो लोग उनको रियाज करने की इसलिए भी ज़रूरत होती थी, वो इतनी ज़्यादा बातें नहीं करते थे, वो हर वक्त गाते नहीं रहते थे, वो फंक्शंस नहीं करते थे।
हम्म बिल्कुल।
वो अगर फिल्म के लिए करते थे या कोई क्लासिकल था वो क्लासिकल करता था, जो फिल्म का था वो फिल्म के लिए करता था। आजकल तो बहुत ज़्यादा दौर जो है वो चेंज हो गया है, ज़माना अजीब सा आ गया कि हम कैसेट का भी कर रहे हैं, जिंगल्स भी कर रहे हैं, शोज़ भी कर रहे हैं, फिल्म के भी कर रहे हैं, टीवी के लिए भी कर रहे हैं, स्टेज भी कर रहे हैं, इतना कुछ। तो मेरे ख्याल में हमारा वही रियाज हो जाता है और हमारा तो बहुत ज़्यादा टफ रियाज है।
हम्म बिल्कुल।
<laughs> और उनको इसलिए ज़रूरत होती थी कि वो लोग ज़्यादा जो है काम नहीं करते थे गाने का और ज़्यादा बातें नहीं करते थे, इस वजह से उनको।
आपने रेडियो पर भी गाने गाए, टेलीविज़न पर भी ज़ाहिर है आप बड़ी मकबूल फ़नकारा हैं, सीडीज़ भी आपने तैयार किए, फ़िल्मों में भी आपने गाने गाए, स्टेज पर परफॉर्मेंस भी दी। आपके ख़्याल में इनमें सबसे मुश्किल परफॉर्मेंस किस जगह होती है?
मुश्किल का जहाँ तक सवाल है वो है रेडियो।
हम्म।
रेडियो पे क्योंकि हम एक तो देखें फिल्म में अगर हम कहते हैं प्लेबैक, तो प्लेबैक में ये होता है कि अगर हम गाना कोई गा देते हैं, अपने एक्सप्रेशन, वॉइस एक्सप्रेशन दे देते हैं, तो अगर उसमें थोड़ी बहुत कमी रह भी जाए तो वो जो हीरोइन है या कोई हीरो है वो उसको अपने एक्सप्रेशन से, फेस एक्सप्रेशन से कवर कर लेता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। कवर कर लेता है।
टीवी में भी हम अपने हाथ वूथ हिला के तो उसको कवर कर लेते हैं।
ट्रू।
रेडियो पे ये होता है कि सिर्फ आवाज़ सुनाई दे रही होती है, उसमें फिर वो जो लफ्ज़ लिखे होते हैं, जो कम उसको लफ्ज़ों को जो ट्यून दी गई होती है, धुन दी गई होती है, उसको फिर उसी उसको फील करके उसमें जो कुछ है, मसलन जो भी है, मिसाल के तौर पे अब उस्ताद नज़र हुसैन साहब की एक गज़ल मैंने गाई, उसमें आपको चीज़ नज़र आएगी कि इसमें वाकई है, वो रेडियो पे मैंने गाई, वो थोड़ी सी आपको सुनाऊंगी मैं।
हम्म हम्म। हम्म ज़रूर।
हम्म, अपना अहवाल सुना कर ले जाए, अपना अहवाल सुना कर ले जाए, जब मुझे चाहे मना कर ले जाए, अपना अहवाल।
वाह।
अभी मैं गा रही हूँ, अपना अहवाल है, मतलब हर स्टाइल में मैं गा सकती हूँ, लेकिन जब तक उसको हम फील नहीं करेंगे कि अपना अहवाल सुना कर ले जाए, जब मुझे चाहे मना कर ले जाए, उसमें फिर वो चीज़ होनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल सही। बिल्कुल। एक्सप्रेशंस होने चाहिए पूरे।
और हाँ जी, इसलिए सबसे ज़्यादा मुश्किल जो है वो है रेडियो।
बिल्कुल आपने ठीक कहा।
और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जब ऑडिशन दिया तो डबल ए क्लास डायरेक्ट मुझे मिली और अल्हम्दुलिल्लाह अब मेरी आउटस्टैंडिंग है रेडियो पे।
माशाअल्लाह। कितने बहन भाई हैं?
जी तीन बहन भाई हैं और वैसे तो मतलब जो हमारी स्टेप मदर हैं उनके भी बच्चे हैं, लेकिन हम ज़रा अपने आप को थोड़ा सा गिनते, वो भी हमारे बहन भाई हैं, हम उनको भी अपने नहीं जी किसी को नहीं है, लेकिन जो मुझसे बड़े हैं उनको वो लिखते भी हैं, वो कंपोज़ भी कर लेते हैं और वो गाते भी बहुत अच्छा है, मुझसे भी ज़्यादा अच्छा गाते हैं, बहुत सुर में है माशाल्लाह वो।
हम्म हम्म। किसी और को गाने का शौक़ है? हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा।
और अक्सर मुझसे लड़ते रहते हैं कि तुम्हें गाना नहीं आता, हाँ ये वो।
<laughs>
और ये आपने जो गाना सुना मुंडा सोने रंग दा,
हम्म हम्म हम्म,
पूरा जो एल्बम है वो उनका लिखा, और बल्कि उनका सिंगर बनाने का बहुत ज़्यादा हाथ उनका भी है, क्योंकि जब मैं चाइल्ड स्टार से मिडल में आई तो ना मैं बच्ची लगती थी ना बड़ी, वो कोई वो कहते थे कौन सा गाना इससे गवाएं कि मतलब ना बच्ची लगती ना छोटी, सेंटर में आ गई कुछ। तो फिर उन्होंने मेरे लिए गाने लिखे, माँ बाप के लिए, बहन भाइयों के ऊपर उन्होंने गाने, एक उन्होंने गाना लिखा कि मैनू बाबला तेरे जिहा प्यारा कोई नहीं, सोहना माँ वांगू जग ते नज़ारा कोई नहीं।
वाह अच्छा।
अब दो भाई हैं मेरे, मैं एक हूँ, अपने ऊपर उन्होंने मुझ पर लिखा कि एक वड्डा एक छोटा दोवें जीण मेरे वीर, दोवें वीर मेरे भैन दे ने प्यार दी जागीर, ਵੱਡਾ ਚੰਨ ਤੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹਾ ਤਾਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਬਾਬਲਾ ਤੇਰੇ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ।
हम्म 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 जाहिर है। वाह।
माँ बाप के लिए उसने उन्होंने लिखा इसी अंतरे में, इसी गाने में कि एक माँ एक बाप हैं दो दरिया, इन्हां विचों वीर मोती पैदा करदा खुदा, इन्हां दोवां दरियावां दा किनारा कोई नहीं, मैनू बाबला तेरे जिहा प्यारा कोई नहीं। सेवा मापियां दी कर लै, झोली सुखां नाल भर लै, इस दुनिया दे दुखां नूं तू हस खेड जर लै, फिर माँ बाप लब्भना दोबारा कोई नहीं, मैनू बाबला तेरे जिहा प्यारा कोई
वाह। अ, ये बताइए कि गाने के अलावा और अ, क्या मशागिल हैं जो वक्त आपको मिलता है?
नहीं। सही बताऊं या
नहीं नहीं, सही से बताएं।
अगर रेसलिंग लगी हूँ तो फिर मैं रेसलिंग देखती रहती हूँ चौबीस घंटे।
<laughs> अच्छा, this is interesting,
और हाँ, और रॉक जो है वो मेरा फेवरेट रेसलर है, और सारे मुझे कहते हैं कि मुझे वो मुझे वो यही कहते हैं कि तुम इतना नाजुक सा काम करती हो, लड़की हो तुम, वो भी लड़की, फिर तुम्हारा काम जो बड़ा नफीस सा, बड़ा नाजुक सा है गाना, तुम्हें ये रेसलिंग का शौक, मैंने कहा पता नहीं क्या है ये।
क्योंकि आमतौर पे लड़कियां बड़ी घबराती हैं रेसलिंग के प्रोग्राम से। हम्म हम्म।
और फिर दूसरा ये कि कुछ इस तरह की फिल्में जिसमें जैसे सिंड्रेला स्टाइल, अलादीन, इस टाइप की फिल्में मैं देखती हूँ
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। तो बच्चों वाली।
बस शायद। <laughs>
<laughs> अच्छा बताइए, पाकिस्तान से बाहर आकर आपको क्या फ़र्क महसूस हुआ पाकिस्तान के ऑडियंस में और यहाँ के ऑडियंस में, पाकिस्तान के लोगों में और यहाँ के लोगों में?
जी। पाकिस्तान में वो जैसे कहते हैं कि घर की मुर्गी दाल बराबर, वहाँ कुछ नहीं होता, उनको फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन यहाँ पे जब हम आते हैं ये लोग बहुत उदास हुए होते हैं, कि और ये शुक्र करते हैं कि हम पाकिस्तान से कोई आया।
हम्म
अगर सिंगर ना भी, कोई आर्टिस्ट ना भी हो तो वैसे भी, वैसे ही देख के तो बड़ी खुशी होती है। अब जैसे मैं यहाँ पहले यहाँ थी, मैं न्यूयॉर्क में थी, तो रफ़ाकत अली खान साहब आए तो उनको देख के मुझे ऐसे लगा कि जैसे पूरा जहान आ गया। मैंने कहा रफ़ाकत भाई, तो मैंने उनको गले लगा के तो मैं मिली।
हाँ
तो ये होता है कि जब बंदा परदेश में होता है ना तो फिर अपनी कोई चींटी भी आ जाए ना पाकिस्तान से तो वो लगता है जैसे हाथी आ गया।
<laughs> हाँ सही बात है। यहाँ पर रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए आप कोई बात, कोई पैगाम जो आपके दिल में है कहना चाहेंगी?
हाँ जी, मैं उनसे कहना चाहूँगी कि वो यहाँ रह के भी अपने पाकिस्तान को बिल्कुल ना भुलाएँ और उससे वैसे ही प्यार रखें, बल्कि उससे ज़्यादा अपने दिलों में प्यार रखें और अपने जो पाकिस्तानी बहन भाई हैं उनसे ज़्यादा प्यार करें और आर्टिस्टों से ख़ास तौर पे ज़्यादा करें, क्योंकि वो लोग जब आते हैं यहाँ पे तो उनको बस, क्योंकि उनके लिए सब पराए होते हैं, सिर्फ आप लोग ऐसे होते हैं कि जिनको उनको पता था ये हमारे अपने हैं, और उनसे ज़्यादा प्यार करें, उनको, उनके फ़न को सराहें और इतना प्यार करें कि वो आपका प्यार और आपकी अच्छी यादें जो है लेके पाकिस्तान वापस जाए और ख्वाहिश करे कि मैं फिर दोबारा वहाँ जाऊँ और उनसे मिलूँ और लोगों को देखूँ।
शबनम, मैं धनक टेलीविज़न की जानिब से, ए वन फूड की तरफ से और महफिल रेस्टोरेंट की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, अपनी जानिब से भी और देखने वालों की तरफ से भी कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला और मैं समझता हूँ wish you best of luck. आपका ये टूर अल्लाह करे बड़ा कामयाब साबित हो और आप तरक्की के मनाजिल तय करें।
जी, thank you very much, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
Thank you,
और ख़ास तौर पे आपके साथ इतना बड़ा मुझे एहसास हासिल हुआ है कि आपके साथ आप मेरा इंटरव्यू कर रहे हैं, लोग तो आपको तरसते हैं, आपके तो फ़ैन हैं हम बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
thank you, शुक्रिया।
Thank you very much.